Hey all, welcome है आपका और एक नए व्लॉग के अंदर। गाइज, मैंने आपको लास्ट व्लॉग में बताया था कि अगला वीडियो आप ज़रूर देखना, जो कि बहुत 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 ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। ये वही वीडियो है जिसकी मैं बात कर रहा था और ये वो लाइब्रेरी है जहाँ पर मैं जा रहा हूँ। इसे चिल्ड्रन लाइब्रेरी कहते हैं और यहाँ पर आपको Puri Duniya का कल्चर, सिविलाइजेशन, एक्सेट्रा एक्सेट्रा सब कुछ देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ जो बच्चे History और science में इंटरेस्ट रखते हैं उनके लिए भी काफ़ी चीज़ें यहाँ पर है। सो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। कुछ स्टेट्स आपको यहाँ पर मिसिंग भी दिखेंगे, तो आप कहोगे आपने तो बोला था सारे स्टेट्स को यहाँ पर रिप्रेजेंट किया है, बट प्रॉब्लम यह है कि ये जब लाइब्रेरी बनी थी उस टाइम पे कुछ स्टेट्स बने नहीं थे, यानी जैसे कि तेलंगाना की बात करूँ तो वो बाद में बना था, है ना। ऐसे कुछ स्टेट्स है जो वो टाइम बने नहीं थे जब ये लाइब्रेरी बनी थी, इसके लिए वो स्टेट्स आपको मिसिंग नज़र आएंगे। इस लाइब्रेरी के अंदर मुझे इतना मज़ा आया जिसकी कोई हद ही नहीं है। मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आया था यहाँ पर, because इतनी चीज़ें थी यहाँ पे देखने के लिए जो आपको अगर देखना है तो पूरी दुनिया घूमना पड़ेगा, बट एक जगह पे या एक सिंगल जगह पे आपको सब कुछ देखने को मिल रहा है। जैसे एक क्लोथ का कल्चर यहाँ पे दिखाया जा रहा है, तो कुछ भी ले लो आप, सारे सिविलाइजेशंस, क्लोथ कल्चर और एनीथिंग फॉर that matter जो History से बिलोंग करता है, सिविलाइजेशंस वगैरह सब कुछ एक जगह पे मिलना, it's really a big deal. अब आगे मैं क्या ही बोलूँ, मतलब कुछ रहा ही नहीं था बोलने के लिए। मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आया था इस लाइब्रेरी के अंदर। मेरा चेन्नई आना सफल हो गया था जब मैंने इस लाइब्रेरी को विज़िट किया था। सारे कंट्री, सब कुछ, यानी सब कुछ आपको एक जगह पे मिलना मेरे लिए तो बहुत बड़ी बात थी। I would request you कि इस वीडियो को बिना स्किप करे पूरा देखना, because बहुत नॉलेज आपको मिलने वाला है इस वीडियो के थ्रू। सारे कल्चर वगैरह आपको देखने को मिलेंगे, तो एक एक चीज़ को हो सके तो पॉज करके अगर कुछ इन्फॉर्मेटिव चीज़ें लगे तो पढ़ भी लेना, बट स्किप बिल्कुल मत करना, because देखो ये व्यूज़ के लिए नहीं कर रहा हूँ मैं, इन्फॉर्मेशन के स्टैंड पॉइंट से बोल रहा हूँ। व्यूज़ तो क्या भाई आते जाते रहते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट इस वीडियो को डेफिनेटली एंड तक देखना और सारी चीज़ों को ध्यान से नोटिस करना, आपको बहुत कुछ यहाँ पे सीखने को मिलेगा।
मैं श्योर तो नहीं हूँ बट देखो, अब अगर ये डॉल आपको एनाबेला वाली डॉल लगती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, because मुझे पता नहीं ये एनाबेला वाली वही डॉल है या नहीं। चाइनीज़ सिविलाइजेशन की बात करें तो यहाँ पे जो लंबा सा रास्ता दिख रहा है आपको, ये क्या है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। अगर आपको History या फिर थोड़ा सा भी जनरल नॉलेज है तो आप मुझे बता पाओगे। ग्रीक सिविलाइजेशन के बारे में आपने 10th के बुक में पढ़ा है, उसे क्या कहते थे, उसका नाम भी आप मुझे अगेन कमेंट सेक्शन के अंदर बताओगे कि कौन सा सिविलाइजेशन था वो जो कि मेसोपोटामिया से बिलोंग करता था। My one of the personal favourite civilization that is Hebrew civilization. ये सब कुछ जीसस क्राइस्ट के बारे में ये और जो मोजेस वगैरह थे, यानी जो पूरा ज्यू कल्चर है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। आज की एक कंट्री है जिसका पुराना नाम बेबीलोन हुआ करता था। अगेन वो कंट्री का नाम आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताओगे। History स्टूडेंट होने का आज बड़ा ही प्राउड फील हो रहा है कि भाई ये सब कुछ देखने को मिल रहा है, पढ़ने को मिल रहा है, सीखने को मिल रहा है और सबसे ज़रूरी औरों को भी दिखा पा रहा हूँ।
अब बिल्कुल मत बोलना कि ये क्या है सर हमें पता नहीं, because ये हमारी इंडिया का Indus valley civilization है। आगे मुझे बताओगे कहाँ से शुरू होता है और कहाँ पे आपको सिंधु नदी या फिर इंडस नदी देखने को मिलती है। ये तो हमने बात कर ली अब हमारे History स्टूडेंट्स के बारे में। अब बात करते हैं सारे science के स्टूडेंट्स की, जिनको science में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट है। तो ये सारी चीज़ें देख लो भाई, आपके काम की क्या क्या नज़र आती है, क्या क्या आपको इसमें से सीखने को मिलता है। Because personally मुझे science के बारे में इतनी नॉलेज नहीं है जितनी History के बारे में है। सो देखो क्या क्या चीज़ें आपने इससे पहले देखी होगी या नहीं देखी होगी, कुछ आपको नया देखने को मिल रहा है। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना कि अगर ये वीडियो आपके किसी भी काम आती है, इन्फॉर्मेटिव लगती है, इसे शेयर करो। ये यहाँ पर अर्थ को बीच में से काटा है और इंटीरियर में क्या क्या होता है कमेंट सेक्शन के अंदर बताओ। अभी ग्लोब दिख रहा है तो एक सवाल पूछता हूँ आपसे, एक बात बताओ, जो आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इक्वेटर और नीचे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, ये जो लाइनें जाती है, ये लाइनें क्या रिप्रेजेंट करती है या फिर क्यों दिखाई जाती है अर्थ के ग्लोब के ऊपर, ये लाइनें क्यों दिखाई जाती है? I expect कि आप आंसर मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताओगे।
तो बस भाई ये सारा हिसाब किताब था एडुकेशनल स्टैंड पॉइंट से कि आपको science की और History के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन मैं आपको दिखा पाया मैंने आपको यहाँ पर दिखा दिए। और इस लाइब्रेरी के बारे में अगर आपको कुछ भी चीज़ें समझ में आई, कुछ नया सीखने को मिला, कमेंट सेक्शन के अंदर बताना। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो एंड स्टे ट्यून। ये मेरी दोस्त है बट ये बहुत शर्मा रही थी, इसके लिए ज़्यादा व्लॉग में आई नहीं।